आप उन पर फरोसा नहीं कर सकते हैं. परमेश्वर हमेशा नए होते हैं, कभी भी पुराने नहीं. वे परमेश्वर हैं, जो सबको खुद में समाये हैं. परमेश्वर के अलग-अलग नाम, उनकी संपूर्णता को रुपायत करते हैं. इसलिए, जैसे जैसे युग आगे बढ़ते हैं, उनकी नाम भी बदलते रहते हैं. क्या? परमेश्वर के नाम उनकी संपूर्णता को नहीं दर्शाते? यहुवा पूरी तरह से संपूर्ण परमेश्वर को दर्शाते हैं, और उद्धारक यिशु परमेश्वर के और भी अधिक संपूर्ण रूप को दर्शाते हैं इन सच्चाईयों को इसाईयों ने हजारों साल से स्विकार किया है और परमेश्वर में हमारी आस्था को कोई नकार नहीं सकता बिलकुल ये दो नाम यहोव और यिशु परमेश्वर को उनकी संपूर्णता में दर्शा सकते हैं इसको नकारा नहीं जा सकता यिशु मसीव वे हैं जिन पर लोग परमेश्वर में अपनी आस्था रखकर अपनी रक्षा के लिए भरोसा करते हैं आप तो परमेश्वर के नाम को नकार रही हैं फिर आपको उपदेश दिनी का हक है परेशान बत हो ये जरा मेरी बात हो गया है पिंग आप प्रभु को दोखा दे चुकी है हम आपसे कुछ नहीं सुनना चाहतें सिस्टर ली शान्त हो चाहिए हम सिस्टर फैंग और दूसरों को सुनना चाहते हैं फिर सोचेंगे आएए थोड़ा और सुने जहां तक परमेश्वर के हर नाम से उनकी संपूर्णता को दर्शा सकने का सवाल है ये ऐसा नहीं जिसका निर्धारन लोगों द्वारा किया जा सके आएए देखें इस बार में सर्वशक्तिमान परमेश्वर क्या कहते हैं क्रिपया प्रिष्ट 925 पर नजर डाले सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं ये शुका नाम छुटकारे के कार यहे तू लिया गया था तो क्या जब वह अंत के दनों में लोटेगा तो तब भी उसे उसी नाम से बुलाया जाएगा क्या वह अभी भी छुटकारे का कार्य करेगा ऐसा क्यों है कि यहोवा और यूशु एक ही है फिर भी उन्हें भिन्न भिन्न युगों में भिन्न भिन्न नामों से बुलाया जाता है क्या यह इसली नहीं कि उनके कार्य के युग भिन्न भिन्न है क्या केवल एक ही नाम परमेश्वर का उसकी संपूर्णता में प्रतिनिधित्व कर सकता है? इस तरह भिन्न युग में परमेश्वर को भिन्न नाम के द्वारा अवश्य बुलाया जाना चाहिए उसे युग को परिवर्थित करने और युग का प्रतिनिधित्व करने के लिए नाम का उप्योग अवश्य करना चाहिए क्योंकि कोई भी एक नाम पूरी तरह से परमेश्वर स्वयम का प्रतिनिधित्व नहीं कर सकता है और हर नाम एक हास युग में परमेश्वर की स्वभाव का लौकिक स्वरू भी दर्शा पाता है और प्रतेक नाम को केवल उसके कार्य का प्रतिनिधित्व ही करना है इसलिए समस्त युक का प्रतिनिधित्व करने के लिए परमेश्वर अपने स्वभाव के लिए हितकारी किसी भी नाम को चुन सकता है क्या येश्व का नाम परमेश्वर हमारे साथ परमेश्वर के स्वभाव को उसकी समगरता से व्यक्त कर सकता है क्या यह पूरी तरह से परमेश्वर को स्पष्ट कर सकता है अगर इंसान कहता है कि परमेश्वर को केवल ईश्व कह सकते हैं कुछ और नहीं क्यूंकि परमेश्वर अपना स्वभाव नहीं बदल सकता है तो ऐसे वचन ईश्निंदा है क्या तुम मानते हो कि यीशु नाम परमेश्वर हमारे साथ परमेश्वर का समगरता से प्रतिनिधित्व कर सकता है परमेश्वर को कई नामों से बुलाया जा सकता है किन्तु इन कई नामों के बीच एक भी ऐसा नहीं है जो परमेश्वर के स्वरूब को सारगर्वित रूप से व्यक्त कर सकता हो एक भी ऐसा नहीं जो परमेश्वर का पूरी तरह से प्रतिनिधित्व कर सकता हो और इसलिए परमेश्वर के कई नाम है किन्तु ये बहुत से नाम पर्मेश्वर के स्वभाव को पूरी तरह से स्पष्ट नहीं कर सकते हैं क्यूंकि पर्मेश्वर का स्वभाव अत्यधिक समृद है और मनुष्य के ज्यान से परेविस्तारित है मनुष्य की भाषा परमेश्वर की समस्त विशेष्टाओं को पूरी तरह से सारगर्भित रूप से व्यक करने में असमर्थ है एक विशेष शब्द या नाम परमेश्वर का उसकी समगरता में प्रतिनिधित्व करने में असमर्थ है तो क्या परमेश्वर एक निश्चित नाम धारन कर सकता है? परमेश्वर इतना महान और पवित्र है तो तुम उसे प्रत्येक नए युग में अपना नाम बदलने की अनुमती क्यों नहीं देते हो? वैसे तो, प्रत्यक युग में जिसमें परमेश्वर स्वयम अपना कार्य करता है, वह एक नाम का उप्योग करता है अपने कार्य को सारगर्भित करने के लिए वे युग को लाप पहुँचाने वाला नाम इस्तिमाल करते हैं वह उस यूग के अपनी स्वभाव का प्रतिनिधित्व करने के लिए इस विशेश नाम, एक नाम जो अस्थाई महत्व से संपन्न है का उपयोग करता है। परमेश्वर अपने स्वयम के स्वभाव को व्यक करने के लिए मनुष्य की भाषा का उपयोग करता है। अच्छा तो ये बात है, परमेश्वर के नामों के बदलने के पीछे बहुत से रहसे हैं। बिल्कुल सही, ये वचण बहुत वहवारिक है। सोहम परमेश्वर के सिभाए ये वचण और कौन बोल सकते हैं। यह सच है, हमारे परमेश्वर का स्वभा बहुत गुणवान है, सिर्फ एक नाम उनको संपुर्ण रूप में दर्शा नहीं सकता, परमेश्वर का धन्यवाद, यह वचन इतने कठोर हैं, मैंने इने पहले कभी नहीं सुना, भाईयो और बहनों, परमेश्वर बुद्धिमान सर्फ शक्तिमान शासक हैं, वे महान हैं, प्रचूर हैं और सबको समेटे हुए हैं, कोई एक नाम उनके हर रूप को नहीं दर्शा सकता, इस सबसे बढ़कर हर एक युग में परमेश्वर ने अपने कार्य का एक अंज ही पुरा किया है, और उन्होंने अपने स्वभाव का एक अंज ही प्रकट किया है, अपना अस्तेत्व और जो कुछ उनके पास है उन्होंने वो सब व्यक्त नहीं किया, इसलिए अपनी कारे के हर चरण में वे एक विशेश नाम अपनाते हैं जिसमें उस युग की महता समाई होती है ताकि उस युग के उनकी कारे और उनके व्यक्त स्वभाव को दर्शाया जा सके यह परमेश्वर की कारे का सिध्धान थे और यही वो बुनियादी वज़े है कि वे अपना नाम बदल लेते हैं चुकि आप कहती हैं कि हर युग में परमेश्वर का नाम उनकी संपूर्टा को नहीं दर्शा सकता तो हर युग में उनके नाम की क्या एहिमियत है सिस्टर वांग यह एहम सवाल है यह परमेश्वर की हमारी समझ के लिए मददगार हो सकता है सुनिये सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने हमें इस सवाल का जवाब दिया है सभी लोग रिपया प्रिष्ट 1202 देखें सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं यहोवा वह नाम है जिसे मैंने इसराइल में अपने कार्य के दौरान अपनाया था और इसका अर्थ है इसराइलियों परमेश्वर के चुने हुए लोग का परमेश्वर जो मनुष्य पर दया कर सकता है मनुष्य को शाप दे सकता है और मनुष्य के जीवन को मार्ग दर्शन दे सकता है इसका अर्थ है वह परमेश्वत जिसके पास बड़ा सामर्थ्य है और जो बुद्धी से भरपूर है येश्व इमैन्युएल है और इसका मतलब है वह पाप बली जो प्रेम से परिपूर्ण है करुणा से भरपूर है और मनुष्य को छुटकारा देता है उसने अनुग्रह के युक का कार्य किया और वह अनुग्रह के युक का प्रतिनिधित्व करता है और वह प्रबंधन योजना के केवल एक भाग का ही प्रतिनिधित्व कर सकता है अर्थात केवल यहोवा ही इसराइल के चुने हुए लोगों का परमेश्वर इबराहीम का परमेश्वर इसहा का परमेश्वर याकूब का परमेश्वर मूसा का परमेश्वर और इसराइल के सभी लोगों का परमेश्वर है और इसलिए वर्तमान युग में यहूदा के कुटुम के अलावा सभी इस्राइली यहोवा की आराधना करते हैं वे वेदी पर उसके लिए बलिदान करते हैं और याजकी अलबादे पहन कर मंदिर में उसकी सेवा करते हैं वे यहोवा के पुना प्रकट होने की आशा करते हैं। केवल येशु ही मानवजाती को छुटकारा दिलाने वाला है। येशु वह पाप बली है जिसने मानवजाती को पाप से छुटकारा दिलाया है। जिसका अर्थ है कि येशु का नाम अनुग्रह के युग से आया और अनुग्रह के युग में छुटकारे के कार्य के कारण विद्यमान रहा अनुग्रह के युग के लोगों को आध्यात्मिक रूप से पुनरजीवत किये जाने और उनका उद्धार किये जाने हे तू अनुमती देने के लिए येशु का नाम विद्यमान था और येशु का नाम पूरी मानवजाती के उद्धार के लिए एक विशेश नाम है और इस प्रकार येशु का नाम छुटकारे के कार्य को दर्शाता है और अनुगरह के युक का यहोवा का नाम इस्राइल के लोगों के लिए एक विशेश नाम है जो व्यवस्था के अधीन जिये थे। पूझे जाने वाले परमेश्वर का सम्मान सूचक है। येशु अनुगरह के युक को दर्शाता है। और यह उन सब के परमेश्वर का नाम है जोने अनुगरह के युक के दौरान छुटकारा दिया गया था। यदि मनुष्य तब भी अंत के दिनों के दौरान उधार करता यीशु के आगमन की अभिलाशा करता है और तब भी उससे अपेक्षा करता है कि वह उस पतिरूप में आए जो उसने यहुदिया में धारण किया था, तो छे हजार सालों की संपूर्ण प्रबंधन योजना छु यह उससा इसलिए है क्योंकि उधार करता यीशु सिर्फ मानवजाती के छुटकारे और उधार के लिए है मैंने अनुग्रह के युक्के सभी पापियों के लिए यीशु का नाम अपनाया था और यह वह नाम नहीं है जिसके द्वारा मैं पूरी मानवजाती को समाप्त करूँगा यह वचन वाकई बहुत सबस्ट है यह वाकई परमेश्वर की वचन है? मुझे तो यहीं लगता है इन वचनों से यह साफ है कि परमेश्वर के नामों में वाकई कोई रहस्य चुपे हुए है इन कई बरसों से मैं बाइबल पढ़ती रही हूँ और मैंने भी उनके नाम की खोज की है परन्तु मैं कभी भी उसमें छुपे रहस्यों को नहीं समझ पाई लेकिन आज उन लोगों ने बहुत ही अच्छी व्याख्या की है हे प्रभू, इसमें क्या सच्चा ही छुपी हुई है? भाई और बहनों, सर्व शक्तिमान परमेश्वर के वचनों से हम सब ने हर यूग में परमेश्वर द्वारा अपनाएगय नामों का अर्थ समझा है व्यवस्था की यूग में उनका नाम यहोवा था और यह नाम उस यूग में मानवजाती के सामने उनकी अभिव्यक्ति को दर्शाता है प्रताप, क्रोध, श्राप और दया का उनका स्वभाव फिर परमेशों ने यहोवा नाम अपना कर व्यवस्था के युक का कारिय शुरू किया उन्होंने व्यवस्था और आदेश जारी किये और नवजात मानुवजाती की पृत्वी पर अपना जीवन जीने में अगवाई की उनकी मांग थी की लोग व्यवस्था का पालन करें और उनकी आराधना और उनका सम्मान करना सीख लें व्यवस्था का पालन करने वाले किसी को भी आशीश और अनुगरह मिलना निश्चित था जो कोई व्यवस्था को तोड़ता उसे पत्थरों से मार दिया जाता या स्वर्ग की जुआला में भून दिया जाता इसलिए व्यवस्था में जीने वाले इसरालियों ने सकती से इसका पालन किया और यहोवा के नाम को पवित्र माना कुछ हजार सालों तक व्यवस्था के युक की समापती होने तक वे यहोवा नाम के अधीन रहे व्यवस्था के युक का अंत होने पर चूंकि मानव जाती भ्रष्ट हो गई थी और उनका पाप बढ़ रहा था इसलिए लोगों के सामने व्यवस्था को बनाए रखने का कोई रास्ता नहीं रह गया था सब पर व्यवस्था तोड़ने के लिए दंद पाने का सतत खत्रा मंडरा रहा था इसी वजह से परमेश्वर ने येशु नाम धारण कर पाप मुक्ती का कार्य किया उन्होंने परमेश्वर का प्रेम और दया का स्वभा व्यक्त करके अनुग्रह के युक की शुरुवात की और व्यवस्था के युक का अंत किया उन्होंने इंसान पर अनुग्रह बरसाया उन्हें मनुश्य की खातिर सूली पर चढ़ा दिया गया ताकि हमें हमारी पापों से छुटकारा मिल सके। उसके बात से हमने यीशु नाम की आराधना करना और उनके नाम को पवित्र मानना शुरू किया। ताकि हमारे पापों के लिए माफी मिले और हम उनके अनुग्रह का आननद उठाएं। येशु नाम ऐसा है कि अनुग्रह के युग के लोग दोबारा जन्म लेकर उद्धार प्राप्त कर सकें। इसका अर्थ मानवजाती के छुटकारे के लिए दया और प्रेम की पापबली होना है। येशु नाम परमेश्वर की पाप मुक्ति के कार्य को दर्शाता है। और यहां उनकी दया और प्रेम के स्वभाव को भी रुपायत करता है। भाई और बहनों, परमेश्वर द्वारा पूरे किये गए कार्य दो चरणों से हम देख सकते हैं। कि हर युग में वे जो भी नाम अपनाते हैं, उसकी अपनी एहम्यत है। प्रतेक नाम परमेश्वर के उस युग के कार्य को और उनके स्वभाव को दर्शाता है। अनुगरह के युग में, जब प्रभू आये, तो अगर उन्हें येश्व न कहकर यहोवा कहा जाता, तो परमेश्वर का कार्य व्यवस्था के युग में रुग गया होता। और भ्रश्ट मानवजाती को परमेश्वर से पापमुक्ती नहीं मिलती। आखिर में, व्यवस्था तोड़ने के लिए मनुश्य की निंदा हुई होती और उसे दंड मिला होता। और जब परमेश्वर अंत के दिनों में आये, तब यदी उन्हें येश्व कहा जाता, तो भ्रश्ट मानवजाती को केवल अपने पापों से छुटकारा मिल पाया होता। पर अंतु उसे परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने के लिए बचाया नहीं जाता। ऐसा इसलिए कि प्रभु येश्वर में विश्वास करके हमारे पाप माफ कर दिये जाते हैं। लेकिन हमारा पापी स्वभा फिर भी मौजूद रहता है। हम अब भी अक्सर पाप करते हैं, जिस वज़े से हम परमेश्वर को प्राप नहीं हो पाते। इसलिए मानव जाती को पूरी तरह से पाप से बचाने के लिए परमेश्वर अब एक और चरण का कार्य कर रहे हैं, जो कि प्रभु येश्व के कार्य की बुन्यात पर मानव जाती को पूरी तरह से शुद्ध करने और बचाने का है। इसलिए परमेश्वर का नाम अवश्य बदलना चाहिए.